Hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो video है, इस video में हम बात करेंगे super TET के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि super TET की तैयारी के लिए सबसे अच्छी बुक कौन सी है, किस बुक को आपको ख़रीदना चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स, बहुत से स्टूडेंट लगातार यह कमेंट कर रहे थे कि सर हमको super TET की तैयारी करनी है, हमको कौन-कौन सी बुक ख़रीदनी चाहिए, हिंदी के लिए कौन सी बुक ख़रीदनी चाहिए या मैथ के लिए कौन सी बुक ख़रीदें, या जो है कि CDP के लिए कौन सी बुक खरीदें, पर्यावरण के लिए कौन सी बुक खरीदें। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में पूरा डिटेल से आपको बताएंगे कि आपको कौन सी बुक खरीदनी चाहिए super TET की तैयारी के लिए, कौन सी बुक सबसे अच्छी है। तो फ्रेंड्स, अगर आप super TET की तैयारी कर रहे हैं तो इस video को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इम्पॉर्टेंट यह video है। तो फ्रेंड्स, चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई video अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए video को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि super TET की तैयारी के लिए आपको कौन-कौन सी बुक खरीदनी चाहिए, कौन सी बुक सबसे बेस्ट है। तो फ्रेंड्स, चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हिंदी के बारे में, जो कि आपका 20 नंबर का आता है। तो फ्रेंड देखिए, हिंदी के बारे में बात करें तो एक आदित्य पब्लिकेशन की बुक आती है सामान्य हिंदी की, इसको आपको खरीदना चाहिए, जो कि सबसे बेस्ट होती है। इसको अगर आप खरीद लेते हैं और इससे अगर आप पढ़ाई करते हैं तो आप जो है कि हिंदी में 20 में 20 नंबर ला सकते हैं। इस बुक के बाहर से कहीं से भी क्वेश्चन नहीं आता है। इस बुक को सिर्फ आप पढ़ के और हिंदी के सभी क्वेश्चन कर सकते हैं, क्योंकि इस बुक में काफ़ी डिटेल से हिंदी के बारे में दिया गया है। काफ़ी इसमें जो है कि प्रैक्टिस क्वेश्चन भी हैं और हर एक टॉपिक के प्रैक्टिस क्वेश्चन इस बुक में दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, यह बुक सबसे अच्छी है, इस बुक को आप खरीद लीजिएगा। उसके बाद चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं संस्कृत के बारे में, जो कि आपकी 10 नंबर की आती है। तो फ्रेंड देखिए, संस्कृत के बारे में बात करें तो एक सर्वज्ञ भूषण सर की बुक आती है विजयी भव। जी हाँ दोस्तों, एक सर्वज्ञ भूषण सर की बुक आती है विजयी भव, इसको आपको ले लेना चाहिए। यह बहुत ही अच्छी बुक है। इस बुक से मैंने भी पढ़ाई किया था और जो है कि अगर आप इस बुक से पढ़ते हैं तो आपके संस्कृत में 10 के 10 नंबर आ सकते हैं, कहीं बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा, सभी क्वेश्चन इस बुक से आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात कर लेते हैं इंग्लिश के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए, इंग्लिश जो आती है आपकी, यह भी 10 नंबर की होती है और जो पूरी भाषा होती है 40 नंबर का आपका आता है। 10 नंबर इंग्लिश होता है, 10 नंबर संस्कृत होता है और 20 नंबर जो है कि आपकी हिंदी होती है। तो इंग्लिश के बारे में बात करें तो आपको जनरल इंग्लिश की बुक ले लेनी है।
जो कि आपका क्लास नाइन्थ या टेंथ में आती है जनरल इंग्लिश, उसको आप खरीद लीजिएगा और उसमें जो कुछ भी दिया गया है उसको अगर आप पढ़ लेते हैं तब आप जो है कि इंग्लिश के सभी क्वेश्चन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है कि सामान्य इंग्लिश आपकी आती है, जो कि सिक्स सेवन एट्थ की इंग्लिश होती है वही इंग्लिश आती है। तो इसलिए आप जनरल इंग्लिश की बुक ले लीजिएगा जो कि क्लास टेंथ या नाइन्थ में आती है, आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगी। इससे अगर आप पढ़ेंगे तो आपके दस नंबर जो है कि कन्फर्म इंग्लिश में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात कर लेते हैं करंट अफेयर की। तो फ्रेंड्स देखिए, जो करंट अफेयर होता है यह बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यह आपके एग्ज़ाम में थर्टी नंबर का आता है। जी हाँ दोस्तों, यह आपके एग्ज़ाम में तीस नंबर का आता है और इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि करंट अफेयर के लिए कौन सी सबसे अच्छी बुक होती है, किस बुक से हमको करंट अफेयर पढ़नी चाहिए। तो फ्रेंड देखिए, करंट अफेयर की बात करें तो आपको जो है कि स्पीडी की करंट अफेयर लेनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, स्पीडी की करंट अफेयर आती है, आपको उसको लेना चाहिए। और फ्रेंड्स जब आपका एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर हो जाए तभी जो है कि आपको यह बुक खरीदनी है। जी हाँ दोस्तों, करंट अफेयर आपको तभी पढ़ना है जब आपका Super TET का एग्ज़ाम डेट क्लियर हो जाए। उसके बाद जो है कि उसके पिछले जो है कि छः महीने का आपको स्पीडी का करंट अफेयर लेकर के पढ़ना है। अभी अगर आपका Super TET का एग्ज़ाम डेट क्लियर नहीं हुआ है तब जो है कि अभी आप इसको मत पढ़िएगा, क्योंकि अभी आप पढ़ेंगे और अगर आपका एग्ज़ाम एक साल बाद हुआ तो वह आपका पढ़ा हुआ बेकार हो जाएगा। तो इसलिए जब आपका एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर हो जाए उसके बाद जो है कि आप करंट अफेयर को लीजिएगा और पढ़िएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात कर लेते हैं साइंस के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए, जो साइंस आपके एग्ज़ाम में आता है वह भी दस नंबर का आता है और इसके लिए आपको सबसे जो अच्छी बुक रहेगी वो परिषदीय बुक रहेगी। जी हाँ दोस्तों, जो छः सात आठ की परिषदीय बुक होती है जो कि सरकारी स्कूलों में चलती है या प्राइवेट स्कूलों में चलती है, उसको आप ले लीजिएगा और उसी से आप पढ़ाई करिएगा। उसके बाहर से कहीं से भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, सब उसके अंदर से ही मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स उसके आगे हम बात करते हैं सीडीपी के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए, सीडीपी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, जो कि आपका लगभग तीस नंबर के क्वेश्चन इससे आते हैं। तो फ्रेंड्स सीडीपी को आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना चाहिए और काफ़ी स्टूडेंट इसमें जो है कि कंफ्यूज रहते हैं कि सीडीपी के लिए हमको किस जो है कि राइटर की बुक लेनी चाहिए, कहाँ से जो है कि पढ़नी चाहिए। तो फ्रेंड देखिए, सीडीपी के लिए यूथ पब्लिकेशन की बुक आती है जो कि सहायक अध्यापक के नाम से आती है। तो उसको अगर आप लेते हैं तो यह बहुत ही अच्छी बुक होती है।
इसमें जो डिफिनीशन वगैरह दी रहती हैं काफ़ी शॉर्टकट में और काफ़ी अच्छे से डिफाइंड करके दी रहती हैं। तब आप जो है कि सीडीपी के लिए यूथ पब्लिकेशन की बुक ज़रूर लीजिएगा। अगर आप इस बुक से पढ़ते हैं तब आप जो है कि सीडीपी में काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात कर लेते हैं मैथ के बारे में। तो फ्रेंड देखिए, मैथ के बारे में बात करें तो अगर आपको मैथ पढ़ना है तो उसके लिए जो सबसे अच्छी बुक आती है वो आर एस अग्रवाल की अंक गणित आती है। जी हाँ दोस्तों, आर एस अग्रवाल की अंक गणित आप ले सकते हैं। यह बहुत ही अच्छी बुक होती है, इसमें सब कुछ पूरा शुरुआत से दिया गया रहता है। अगर आप इससे पढ़ाई करते हैं तब आप मैथ में काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात कर लेते हैं सूचना तकनीक, कंप्यूटर और रीजनिंग के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जो सूचना तकनीकी कंप्यूटर है यह आपका पाँच नंबर का आता है। इससे जो है कि कंप्यूटर रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सूचना तकनीक रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मोबाइल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप जो है कि कंप्यूटर की जो सामान्य बुक आती है ट्रिपल सी वगैरह के लिए, उसको लेकर के आप पढ़ सकते हैं। और इसमें जो है कि आपको लगभग पाँच नंबर मिल जाते हैं, काफ़ी आसान क्वेश्चन होते हैं। और रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग काफ़ी आपकी आसान आती है, आप इसको डायरेक्ट कर सकते हैं। जितने भी इसमें सिलेबस में मतलब सब्जेक्ट हैं उसमें सबसे आसान जो है कि रीजनिंग ही होती है। इसको आप जो है कि वैसे ही कर सकते हैं। अगर आप बुक लेना चाहते हैं तो सामान्य रीजनिंग की बुक आती है, आप उसको खरीद सकते हैं और उसको पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स इतनी बुक हैं, अगर आप इन सभी बुक को ख़रीदते हैं तो यह सब super TET ke liye काफ़ी अच्छी बुक हैं और इससे जो है कि आपके काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए इस video को स्टॉप करते हैं। I hope कि यह video आपको पसंद आई होगी। अगर यह video आपको पसंद आई हो तो इस video को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं अगली एक नई video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।